देखिए, जिस तरीके से जहां जहां भारतीय जनता पार्टी की सत्ता नहीं होती, पूरे देश में दंगा की एक ऐसी साजिश रची जाती है। क्या वाकई में आज देश ऐसे पायदान पे खड़ा है जो सासाराम का बिहार जल रहा है, जो लोग रामनवमी का एजेंडा बना के इस देश को और बिहार को जलाने का काम कर रहे हैं, ये वही भारतीय जनता पार्टी है जो बिहार की सत्ता में जब थी तब बिहार में कोई दंगा नहीं था, लेकिन जैसे ही सत्ता से बाहर हुई रामनवमी के नाम पे पूरे बिहार को और पूरे बिहार के एक विशेष समुदाय को डरा के और धमका के उनके ऊपर लाठी डंडों के जरिए एक ऐसे बिहार को कैसे बनाया जा रहा है? क्या भारतीय जनता पार्टी इस देश को एक ऐसे पायदान पे ले जाना चाहती है? आज जरूरत है लोगों को एक साथ खड़े होने की। न हिंदू की बात हो न मुस्लिम की बात हो, इंसान हो इंसानियत की बात करो। आज देश इंसानियत को शर्मसार कर रहा है। पूरे देश में जिस तरीके से आए दिन तमाम ऐसे दंगे हो रहे हैं, इस दंगा का पूरा जिम्मेदार भारतीय जनता पार्टी को होना चाहिए। आज जरूरत है, मैं कहता हूं, जिस शासनकाल में जो लोग सत्ता की मलाई के लिए तमाम ऐसे लाशों के ऊपर गुजरते हुए जाते हैं, ये वही भारतीय जनता पार्टी है जो गोधरा कांड कराई, ये वही भारतीय जनता पार्टी है जो बिहार के सासाराम को जला के रख दिया है। जब वहां गृह मंत्री जी बैठे हुए हैं, गृह मंत्री जी बिहार का दौरा कर रहे हैं और बिहार शमशान बना हुआ है। वाह रे देश के प्रधानमंत्री और देश के गृह मंत्री, क्या वाकई में ये लोग देश की जनता के हितैषी हैं? ये देश की जनता के हितैषी नहीं है, ये केवल चंद फायदे के लिए देश की जनता को जलाने का काम करते हैं। चिंता, मैं कहता हूं, चिंता चिता के बराबर होती है। चिंता जाहिर करने से क्या बिहार में चिताएं कम हो जाएंगी? जिस तरीके से लगातार दो दिनों से बिहार में इंटरनेट और सभी सुविधाएं बंद है, आपने देखा होगा वही कश्मीर का हाल। इन्होंने कश्मीर जैसा हालत बिहार को बनाने का काम किया है। बिहार की जनता को रोजगार नहीं दे पाई अट्ठाईस साल की शासनकाल में, लेकिन बिहार की जनता को इन्होंने तलवार देने का काम किया, बिहार की जनता को जलाने का काम किया। तमाम ऐसे घरों के लोग पलायन कर रहे हैं, इसका जिम्मेदार कौन है? आपने देखा होगा उत्तर प्रदेश में पूर्व में जिस तरीके से लोग पलायन पे मजबूर हुए, उसी तरीके से आज बिहार में लोग पलायन को मजबूर हो रहे हैं। ये सरकार पूरी तरीके से देश में तानाशाही रवैया अपना के और सत्ता पे काबिज होने के लिए इस देश की जनता को गुमराह करने का काम कर रही है। देखिए, मैं कहता हूं, ये तो पूरे देश को जला रहे हैं, पूरे देश को राख कर रहे हैं। रामनवमी तो एजेंडा था, देश में दंगा कराना इनका काम है। रामनवमी के नाम पे आप बताइए आज भारत का युवा कैसा हो चुका है? क्या वाकई में मस्जिद में आप रामनवमी मनाएंगे या मंदिर में जाके रामनवमी मनाएंगे? ये देश के युवाओं को तय करना है। अगर आपको जुलूस यात्रा निकालनी है तो आप हाथों में तलवार लेके जुलूस यात्रा निकालेंगे। ये जुलूस यात्रा नहीं करना चाहते हैं। ये देश में दंगा करा के, जैसे बजरंग दल है, कैसे और आरएसएस के लोग हैं, ये केवल दंगा करा के इस देश में अपनी सत्ता को पाते।
गृह मंत्री जी कह रहे हैं कि हमने राज्यपाल से बात कर ली है, शांत हो जाएगी।
देखिए, मैं कहता हूं, जितने लोगों के परिवारजनों बेसहारा हुए हैं, उसका जिम्मेदार कौन है?
आखिर आप बताइए, आज जब से 2007 2014 के बाद जब से भारतीय जनता पार्टी सत्ता में आई है, तब से पूरे देश को जलाने का काम किया है। इन्होंने देश के युवाओं को रोजगार नहीं दिया है। इनके नेता देश के युवाओं को हाथ में तलवार देना चाहते हैं, छुरी देना चाहते हैं। तय आपको करना है कि आपको तलवार चाहिए या छुरी चाहिए या हाथ में कलम चाहिए। मैं कहता हूं बिहार की तमाम उस जनता से जो भारतीय जनता पार्टी सत्ता के नाम पे आई थी, प्रभु श्री राम के नाम को बदनाम करके ये देश में दंगा कराने का काम कर रही है। ये दंगाई पार्टी है। इससे देश के युवाओं को, देश की जनता को सावधान रहना होता है। जब जब चुनाव आ जाता है तब तब हिंदू मुसलमान याद आ जाता है। ये वही सरकार है जो आए दिन तमाम दंगा करा के और अपनी सत्ता पे काबिज होना चाहती है।
कोई भी सरकार नहीं कहती है कि आप तलवारें लेके जाइए। जब
अब बताइए नेता साक्षी महाराज कौन है, प्रज्ञा ठाकुर कौन है? आखिर ये लोग कौन से नेता हैं जो लोग आए दिन तमाम ऐसे बयानों के जरिए ऐसे ऐसे बयानों का उद्बोधन करते हैं? इनको जेल की सलाखों के पीछे नहीं डाला जाना चाहिए। आप बताइए, भगवान श्री राम सभी के पालनहार थे, लेकिन भारतीय जनता पार्टी सबके विनाश कारण है। ये विनाशकारी लोग हैं। ऐसे लोग केवल देश में तांडव कराने का काम कर रहे हैं।
हिंदुत्व की रक्षा करने के लिए निकले थे वो।
अरे भैया, जिस दिन हिंदुत्व खतरे में नहीं होगा ना, भारतीय जनता पार्टी खतरे में आ जाएगी। ये समझने की जरूरत है। ये लोग खतरे में डाल के अपनी सत्ता पाना चाहते हैं। कोई ना हिंदू खतरे में है, ना मुसलमान खतरे में है, भारतीय जनता पार्टी खतरे में है। मैं कहता हूं मेरा धर्म मेरा अभिमान है, सभी के धर्मों का सम्मान है, लेकिन हिंदू मुसलमान के नाम पे जो लड़ाई वो इंसान नहीं है। ये इंसानियत वाली पार्टी नहीं है, ये हैवानियत वाली पार्टी है।
अरे आप ही की पार्टी सरकार में सत्ता में है, क्यों नहीं शांत करा पाए?
मेरी मेरी पार्टी, देखिए मैं वही कहता हूं, दंगा आप कराएंगे, शांत प्रशासन वहां पे पूरी तरीके से पूरी तरीके से मुखर होके उसको जो लोग हैं वहां के उनको समझाया जा रहा है, बुझाया जा रहा है। लेकिन जब आप कोई भीड़ तंत्र, किसी भीड़ तंत्र पे कोई हमला करने का काम करेगा तो वहां पे दंगा स्वाभाविक है होगा। भारतीय जनता पार्टी के शासनकाल में आपने देखा होगा, अभी यहाँ राजस्थान में दंगा हुआ। राजस्थान में किसी एक विशेष समुदाय को डरा और धमका के उनकी गौ तस्कर के नाम पे उनके हत्या कर दी जाती है। ये लोग हत्यारे लोग हैं, ये सत्ता में बैठ के केवल इस देश की जमहूरियत को बदनाम करने का काम कर रहे हैं।
केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने कहा है कि इसके लिए नीतीश सरकार जिम्मेदार है।
आए? इसके लिए अरे भैया गिरिराज सिंह, गिरिराज सिंह जो देश बिहार में पूरे बिहार को जलाने का काम किया, जो लोग चंदन लगा के चंदन को बदनाम कर रहे हैं, जो लोग भगवा पहन के भगवा को बदनाम कर रहे हैं, ये भगवाधारी नहीं हो सकते। ये भगवाधारी के नाम पे सबसे बड़े आतंकवादी हैं जो इस देश में तमाम ऐसे संगठन चला रहे हैं, वो देश को केवल जलाने का काम कर रहे हैं।
क्या लगता है नीतीश कुमार को इस्तीफा दे देना चाहिए?
नहीं, नीतीश कुमार की इस्तीफा दे देंगे। नीतीश कुमार वाकई में सुशासन की सरकार चला रहे हैं। जो लोग आतंकवादी प्रवृत्ति के लोग हैं, चाहे वो हिंदू की बात करें चाहे मुसलमान की बात करें, किसी भी समुदाय में अगर ऐसा कोई जहर बोता है तो उसके खिलाफ देशद्रोह का मुकदमा लगना चाहिए और उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए।
ममता बनर्जी तो कह रही थी ना हिंदू जिम्मेदार है ना
बिल्कुल सही बात है, भारतीय जनता पार्टी जिम्मेदार है। भारतीय जनता पार्टी जिम्मेदार है ना, जो इस देश को कई ऐसे कई ऐसे षड्यंत्रों के ज़रिए इस देश को बेचने का काम किया। ये वही भारतीय जनता पार्टी है जो केवल भगवान राम का सहारा लेती है, देश में दंगा करा के सत्ता में आने का काम करती है।
अमित शाह गए हैं बिहार दंगा शांत कराने।
अमित शाह जी दंगा, मैं कह रहा हूँ कि जहाँ दंगा हुआ सासाराम ने, उन्होंने अपने प्रोग्राम को भी रद्द कर दिए। अब बताइए, इतना डरा गृह मंत्री कौन हो सकता है? आप बताइए, आपको जाना चाहिए वहाँ के युवाओं को, वहाँ के लोगों को शांत कराने के लिए आपको मिलना चाहिए, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के नेता दंगा करा के काल कोठरी में बैठ जाते हैं। ये लोग सिर्फ़ दंगा कराना चाहते हैं और कुछ नहीं कराना चाहते हैं। ये
क्या चाह रहे हैं कि नीतीश कुमार को कहते हैं लोग पलटू राम है।
देखिए, मैं कहता हूँ, देखिए, वहाँ की सरकार नीतीश कुमार के शासनकाल में बिहार खुशहाल है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी बिहार को बदहाल करना चाहती है, बिहार को खुशहाली की तरफ़ नहीं ले जाना चाहती है। तमाम ऐसे एक समुदाय को लेकर पूरे देश में चिन्हित किया जा रहा है। क्या वाकई में देश में राहुल गांधी को दो साल की मानहानि केस में सजा हो जाती है? लेकिन जो नेता एक समुदाय को तमाम ऐसे ऐसे नामों से उद्बोधन करते हैं, आतंकवादी कहते हैं, उनके ऊपर कब जेल की सलाखों के पीछे डाला जाएगा, उनके ऊपर मुकदमा तब लगेगा, उनके ऊपर मुकदमा नहीं लगता, उनको फूल मालाओं से स्वागत किया जाता है। ये सरकार केवल तानाशाही, अहंकारी और दंगई सरकार है। ऐसी सरकार को देश की जनता अब नहीं माफ़ करेगी। अब की बार सत्ता परिवर्तन होना तय है। ये लोग केवल सत्ता में आके दंगा कराते हैं। जब जब बिहार में सत्ता से भाजपा बाहर हुई है, तब तब बिहार को जलते हुए देखा गया।
बिहार की जनता ने परिवर्तन किया था, नीतीश कुमार को लाए, नीतीश कुमार नहीं चला पा रहे बिहार को।
क्या नीतीश कुमार अभी मुख्यमंत्री नहीं है? नीतीश कुमार जी भारतीय जनता पार्टी के साथ नीतीश कुमार जी मुख्यमंत्री थे।
चला नहीं पा रहे, चला नहीं पा रहे।
देखिए, चला वो सरकार चला पा रहे हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी सरकार चलने नहीं देना चाह रही है। वो केवल इस देश को जलाने का काम कर रही है। हम लड़ेंगे और जीतेंगे। जो लोग आज देश के युवा, जो लोग मंदिरों की बजाय मस्जिद में जा रहे हैं, इसका पूरा जिम्मेदार भारतीय जनता पार्टी है। आप बताइए, इतना बड़ा करोड़ों की करोड़ों का मंदिर आप बना रहे हैं क्या युवाओं को मस्जिदों में भेजने के लिए? भारतीय जनता पार्टी ये देश के युवाओं को बरगलाना चाहती है और देश आज धर्म के प्रति आस्था है तो क्या किसी के मस्जिदों के बाहर भगवा झंडा ले जाके लहराएँगे आप?
अरे धर्म धर्म के प्रति आस्था है लोगों की।
भगवा झंडा लहराना क्या ये इंसानियत को शर्मसार नहीं करता है? आप बताइए, आपकी अगर आस्था है तो आप अपने मंदिरों में जाइए, आप मंदिरों में पूजा कीजिए। आपको मस्जिदों को हिंदुत्व को नहीं वो बता रहे हैं, वो हिंदुत्व की लाशों पे सरकार बना रहे हैं।
को बता रहे
ये लोग केवल अपनी लाश, देश की जनता को लाश गिराने का काम कर रहे हैं और अपने बच्चों को लंदन भेज रहे हैं और गरीब बच्चों को केवल आग में झोंकने का काम कर रहे हैं।
ज़रूरत पड़ी तो श्रवण पांडे जाएँगे श्रवण।
बिल्कुल जाएँगे, मैं कहता हूँ इस देश में सभी धर्मों के साथ हूँ मैं। श्रवण पांडे लड़ेगा और बिहार जाएगा। बिहार की जिस तरीके से मुस्लिम समुदाय का पलायन हो रहा है, ये वाकई में रोकने की जरूरत है और भारतीय जनता पार्टी इसको रोकना नहीं चाहती और दंगा बढ़ाना चाहती है, लेकिन दंगा इस देश में रोकना है और देश को एक साथ लेकर चलना है।